सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। हाजिर हूँ आपके लिए एक और नए अपडेट के साथ। अपडेट से पहले आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल सके। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले OLA ELECTRIC BIKE के बारे में। कुछ ही समय पहले मैंने बताया था कि ओला जो है 15 अगस्त को एक इवेंट करने वाला है जिसके अंदर जो है वो अपनी एक इलेक्ट्रिक बाइक शोकेस करने वाले हैं या लॉन्च भी कर सकते हैं उसके अंदर। शोकेस तो उन्होंने पहले ही कर दिया था, फाइनली जो है लॉन्च करने वाले हैं और वो बाइक होने वाली थी रोडस्टर। जी हाँ, इसके बारे में मैंने आपको बताया था, लेकिन फ़िलहाल जो है उन्होंने एक टीजर लॉन्च किया है जिसके अंदर जो है बाइक काफ़ी आपको नैरो दिख रही है, सामने से काफ़ी छोटी, मतलब एक सौ से जो डेढ़ सौ सीसी की बाइक होती है उस हिसाब से दिख रही है। रोडस्टर की तरह आपको जो है बल्कि लुक नहीं दिख रहा है। तो हो सकता है कि ये रोडस्टर नहीं हो बाइक, इसके अलावा जो है एक ओला अलग बाइक लॉन्च कर दे जो कि एक जिसका प्राइस सेगमेंट रहने वाला है अंडर वन लाख। ये हो सकता है अंडर वन लाख वाली बाइक हो सकती है। रोडस्टर तो ये नहीं लग रही जिसका जिस हिसाब से उसका लुक है, क्योंकि इसका जो है फ्रंट हेडलाइट का लुक आपको जो ओला का इलेक्ट्रिक स्कूटर दिखता है जिसके अंदर डुअल प्रोजेक्टर आपको देखने को मिलते हैं, सेम उसी और ऊपर जो आपको डीआरएल भी दिखता है। तो ये जो है OLA ELECTRIC SCOOTER की तरह ही फ्रंट लुक आपको देखने को मिलता है और रोडस्टर के अंदर जो है आपको अलग लुक देखने को मिलता है फ्रंट से। तो ये तो कंफर्म हो गया है कि ये बाइक जो है रोडस्टर नहीं होने वाली है, कोई अलग ही जो बाइक लॉन्च करने वाली है कंपनी, क्योंकि रोज रोडस्टर का जो है लुक काफ़ी बल्कि था और ये काफ़ी नैरो एंड जो है पतली बाइक लग रही है सामने से दिखने पर। और अगर हम बात करें कि हो सकता है ये दो बाइक भी लॉन्च कर सकते हैं, रोडस्टर भी जो है ये लॉन्च कर सकते हैं पंद्रह अगस्त को, और ये जो बाइक है न्यू जो इन्होंने टीजर में दिखाई है ये भी जो है बाइक लॉन्च कर सकते हैं। तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन लुक के हिसाब से अगर अभी जो जज करें हम इसको इस कंडीशन में इस वीडियो के तहत, तो ये जो है रोडस्टर तो बिल्कुल भी नहीं लग रही। ये कोई जो है छोटे सेगमेंट की जो है बाइक लग रही है जिसके अंदर आपको पावर और रेंज भी कम देखने को मिलने वाली है। और जो है पंद्रह अगस्त को जो है ये लॉन्च कर देगी और इसी के साथ जो है कंपनी और भी कुछ जो है लॉन्च करने वाली है, जैसे अपने लिथियम आयन सेल की भी जो है वो लॉन्चिंग करने वाले हैं पंद्रह अगस्त को, और कुछ दो तीन चीज़ें और जो है वो लॉन्च करेंगे पंद्रह अगस्त को। तो ये तो हमें पंद्रह अगस्त को ही पता चलेगा कि जो है कौन सी बाइक वो लॉन्च करने वाले हैं। दो बाइक होने वाली है, एक बाइक रहेगी रोडस्टर रहेगी या कोई और अलग बाइक रहेगी। उन्होंने कुछ समय पहले ये दिखाया था जिसके अंदर आपको मिड ड्राइव मोटर देखने को मिलती है और जो है काफ़ी नैरो जो है देखने को मिलती है फ्रंट से। तो जो है इसके अंदर ज़्यादा पावर I think नहीं मिलने वाला आपको, ना ही ज़्यादा रेंज सेंटर की है जो है इलेक्ट्रिक बाइक होने वाली है।
ये जो है आपको मिड प्राइस रेंज में आने वाली है, अंडर वन लाख या अंडर वन पॉइंट टू लाख तक की जो है आपको ये देखने को मिल सकती है। लीक के थ्रू ये पता चला है कि इतनी जो है इसकी प्राइस रहने वाली है। रोस्टर जो आती है अगर तो उसकी प्राइस जो है काफ़ी आपको ज़्यादा देखने को मिलती, अराउंड टू लाख से लेकर टू पॉइंट फाइव लाख तक आपको ये बाइक की प्राइस आराम से चली जाती है, क्योंकि इसके अंदर जो है मोटर भी पावरफुल देखने को मिलता है, बैटरी पैक काफ़ी आपको मैसिव देखने को मिलता है, जिसके अंदर आपको जो है टू हंड्रेड प्लस रेंज देखने को मिलती है। और जो है इतना बड़ा बैटरी पैक होने के कारण जो है वेट भी बढ़ जाता है और जो उसकी लुक है वो उसमें जो है बल्कीनेस आ जाता है। लेकिन इस मॉडल में आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं देखने को मिलता, काफ़ी छोटी आपको बाइक देखने को मिलती है, छोटे सेगमेंट की बाइक देखने को मिलती है। तो ये कंफर्म हो जाता है कि ये रोडस्टर तो नहीं है, लेकिन कंपनी जो है दो बाइक भी लॉन्च कर सकती है। ऐसा नहीं है कि कंपनी नहीं कर सकती, हो सकता है उनका प्लान हो एक जो है लो सेगमेंट में गाड़ी लॉन्च करने का और एक जो है अपर सेगमेंट में गाड़ी लॉन्च करने का। ये तो हमें तीस तारीख को ही पता चलेगा कि ओला क्या लॉन्च करने वाला है। वैसे भी जो है वो इलेक्ट्रिक स्कूटर में इंडिया में भी लीड पे चल रहे हैं, नंबर वन पर सेलिंग में चल रहे हैं, क्योंकि उनके पोर्टफोलियो में काफ़ी जो है रेंज आपको देखने को मिलती है अलग-अलग इलेक्ट्रिक स्कूटर की। अब वो है जो बाइक कैटेगरी में आ गए हैं, तो कितना वो सफल रहते हैं बाइक कैटेगरी में, ये तो आने वाले वक्त ही बताएगा। Thank you for watching this video.